अंसारी को सता रहा है जान का खत्रा कासगन जेल में अबास को डर लग रहा है सीजेएम गाज़ेपूर की कोट में उसने एक प्रातना पत्र दिया है सीजेएम कोट में चल रहा है अबास का केस जमीन हडपने के मामले में केस चल रहा है वहीं आज गाज़ेपूर जिला जेल में अबास अंसारी से परीजनों ने मुलाकात की अबास की पत्ने निखत और भाई उमर अंसारी ने मुलाकात की गाज़ेपूर जेल में कस्वी परोल के तहट अबास अंसारी निकला हुआ था और गाज़ेपूर जेल में इस वक्त तेर दिनों के परोल पर बाहर आया और गाज़ेपूर जेल में ही उसे रखा गया है फिलाल परिजनों ने गाज़ेपूर जेल में ही अबास अंसारी से मुलाकात की इस वक्त हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए है मनेश इस वक्त हमारे साहईerving इस वक्त हमारे साह जुड़े हैं मनेश जान का खत्रा बता रहा है अबास अंसारी और क्या है इस प्रात्ना पत्र में आपको बताब़ें कि अब्दास अंसारी ने गाजित सेजियम कोल्ट कर ज мы किलाफ जमीन हरपने का एक मामलाचा चल रहा है जियाप़ारी ने अपनी जमीन हरपने का अरौ क उस पर लगाया है जो केस विचादादीन है बीसी के तहट पिछले 6 अपरेल को अप्ता संसारी ने सिजियम कोल्ट में एक लिखित तातनापस अपने वचील के जरिये दिया और जब बीसी हुई थी पेसी के दोरान भी 6 अपरेल को उसने मौसिक रूप से भी एक आसंका जताई है कोल्ट के सामने की उसे काजगंज जेल में जानका खता है मुक्ता की मौत के बाद उसने ये आसंका जताई है उसने एक प्रातनापत्र पूर जानकारे देने के लिए तो एक प्रातनापत्र अब बासंसार की ओर से अदालत में दाखिल किया गया है जिसमें वो जान का खत्रा बता रहा है कासगंज जेल के अंदर पिली भीट में जनसवा के दोरान अखिलेश यादों ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा साथी वरुण गांदी का नाम लिये बिना ही कहा कि जिसने किसानों के अंदुलन का साध्या पिली भीट से उसे दरकिनार कर दिया गया आप मेंसे बहुत स्लोग जानते होंगे जो किसानों के पक्ष में कह रहे थे उन्हें पीछे कर दिया नौजवानों की बाच जो उठा रहे थे उन्हें पीछे कर दिया किसान की आवाज में अपनी आवाज को जोड़ करके आंदुलन को मजबूत कर रहे थे उन्हें पीछे कर दिया और जो किसानों पे थार चला रहे थे बताओ उन्हें सम्मान दिया सरकान के नहीं दिया बगल महीं आपने देखा है कि किसान आंदोलन को ले कर कि यही तेजह अंदर बृत निकले थे वहाँ पर उस आंदोलन को दमाने का काम किया था कोई कल्पना नहीं कर सकता था कि थाड़ से किसानों के आंदोलन को रूदा जाएगा कई लोगों की जान शली गई और उुपर वाले की प्रपा रही, भगवान की प्रपा रही के तेजन दरबिक हमारे जिन्दे हमारे साथ है अब ही भी किसानों की लड़ाई लड़ लड़ रहे है जो किसान अंदोलन को दवा रहे थे उन्हें संबान दिया जा रहा है और जो किसान अंदोलन की बात कर रहे थे उन्हें तो सुनने में आया मंज पे भी जगे नहीं मिल लई है कोई नया आया है प्रत्यासी जो कह रहा है कि हमें अगर पहले पता होता कि हमें चुनाव रड़ना है तो हम बंबई बना देते पीली भीत को उदर अमेठी में केंद्री मंत्रे इस्मृति रानी ने राहूल गानी पर एक बार फिर हमला बोला राहूल गानी के वायनाट सीट से चुनाव लड़ने पर उन्होंने प्रहार किया इसमृते राने ने कहा कि राहूल गाने ने वाइनाड को अपना परिवार बताया राहूल गाने ने अमेठी की वफधारी के तोहमत की है 15 साल लोगों ने उन्हें सांसत बनाया लेकिन राहूल गाने ने अमेठी की हमेशा उपेक्षाई की है यारोप इस मृतिरानी न लिगा जान्दी से पूछा गया वाइनाड से कहे लड़ रहे हैं राहु गान्जी न लिगा वाइनाड के रोग जादा वफादा तरह हम क्या हुआ है पंद्रह साल मितम्मे सांसत को भया जिसने काम नहीं किया जीतने के बाद भी गया अब रहा है और अमेधी की वपादारी पर ये तो मत्वा हत्रे थे मैंने लोगों को रंग बदलते देखाया परिवार बदलते पहरी बार आउल गंदी को देखाया यहारोगेगे एक और ब्रेक के लिए खबरों का सलसला जा रही है